वहीं भीलवाड़ा में बेटियों की नीलामी के मसले पर भाजपा गहलोत सरकार पर हमलावर है। उपनेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ और भाजपा सांसद राज्यवर्धन सिंह राठौड़ ने कानून व्यवस्था पर सरकार की कार्यशैली को लेकर सवाल उठाए हैं। वहीं मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि अगर कोई घटना हुई है तो हम किसी को नहीं बख्शेंगे।
ये लाचारी क्यों हो रही है मुख्यमंत्री की? जब राजनीतिक तोड़ मरोड़ की बात आती है तो तो शातिरता दिखाई देती है, लेकिन जब जनता के हित की बात होती है तो लाचारी दिखाई देती है। ये जनता के लिए लाचार और सत्ता हासिल करने के लिए षड्यंत्र, शातिरता, ये दिखावा है और कुछ नहीं है। मैं आप सबको बतलाना चाहता हूं, क्योंकि इच्छा नहीं है, राजनीतिक इच्छा नहीं है। जिसके पास पुलिस हो, राजस्थान की पुलिस जिसके पास हो, वो लाचार क्यों हो रहा है? हमारी बहन बेटियां क्यों वहां पर नीलाम हो रही हैं?
नहीं देखिए, ये तो अभी मीडिया में खबर आई है, जी। हमने टीम लगा दी है वहाँ पर, हकीकत मालूम कर रहे हैं कि वास्तव में क्या स्थिति है, ये खबर क्यों बनी, कैसे बनी, क्या कारण है। हम तो वहाँ किसी को बख्शेंगे नहीं, कोई घटना हुई होगी तो।
इस स्टाम्प पेपर को लेकर आजकल क्या ये सोशल मीडिया पे तुरंत एक्शन आता है, कोई ना कोई ट्वीट करता है। आप कह रहे हैं स्टाम्प पेपर पे, ये सब जांच का विषय है, सच्चाई सामने आनी चाहिए। क्या वो बात सही है या गलत है, तो जांच होगी, पता चलेगा तब ना। आज हम कहते हैं साहब कोई ट्वीट हुआ सोशल मीडिया पे, किसी ने व्हाट्सअप किया और उस व्हाट्सअप को हम कहते हैं ये सही है, यदि सही बात आएगी तो सख्त से सख्त कार्रवाई करेंगे, लेकिन जांच तो होने दो। मीडिया के साथ प्रॉब्लम ही हो गई। आप समाज के दर्पण हैं, आपकी जिम्मेदारी है कम से कम खोजी मीडिया पहले क्लियर तो हो। अरे साहब क्या हुआ कि वहां पे ऐसा हो गया, वहां पे ऐसा हो गया, वहां पे बोले साहब पता चला, बोले वहां पे कुछ नहीं हुआ। तो क्या मामला है, सच्चाई क्या है, सामने आने दीजिए। जांच का विषय पूरी जांच कराएंगे, जब सच सामने आएगा उसके बाद सरकार अपना बयान दे।
भीलवाड़ा के अंदर दलित बस्ती के अंदर बच्चियों की खरीद फरोख्त हो, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग उसका संज्ञान ले, ये राज्य सरकार के माथे पर बदनुमा दाग है। आज के युग में महिला सशक्तिकरण की बात कहने वाले अशोक गहलोत जी के खुद के शासन में जिला मुख्यालय से 20 किलोमीटर के दरमियान इस प्रकार की घटनाएं हो जाए, इससे ज़्यादा शर्मनाक कोई बात हो नहीं सकती। वो रैकेट चल रहे हैं, बच्चों की तस्करी हो रही है, बच्चियों की तस्करी हो रही है। एक तरह से इस युग के अंदर हमारी नारी शक्ति, बच्चियों की खरीद फरोख्त होना सरकार पर लानत है।